हेलो फ्रेंड, आस्तीन डिजाइन बनाने के लिए हमने साढ़े छः इंच लंबा एक छोटा सा कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ किनारे की साइड में सुई धागा के मदद से हम ऐसे छोटे छोटे टाके लगा लेंगे। टाके लगाने के बाद फ्रेंड, हमें धागे को टाइटली खींचना है, जिससे हमारे किनारे की साइड में ऐसा चूनट बन के तैयार होगा। ये देखिए, किनारे की साइड में ऐसा चूनट बन के तैयार होगा। अब सारे चूनट को हमें अच्छे से लॉक कर देना है। ये देखिए, चूनट को हम ऐसे अच्छे से लॉक कर देंगे। चूनट को लॉक करने के बाद फ्रेंड, हमारे कपड़े में ये चूनट वाला फ्लावर का डिजाइन बन के कंप्लीट होगा। बिल्कुल इसी तरीके से हमें ढेर सारे चूनट वाले फ्लावर डिजाइन बना लेने हैं। अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है, जिसकी चौड़ाई हमने साढ़े तीन इंच ली है। कपड़े पे हमें इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपका देना है। अब हम इस फ्लावर वाले डिजाइन को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई चला लेना है। ये देखिए, यहाँ से हम ऐसे सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें धागे को कट करना है। धागे को कट करने के बाद अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर की साइड से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, ऐसे हमने एक डिज़ाइन की सिलाई कर ली है। अब हमें दूसरे वाले डिज़ाइन को ऐसे यहाँ पे लगाना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। फिर से हम कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड सारे चूनट वाले डिज़ाइन को हमें लगाते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए, हमने टोटल आठ ऐसी चूनट वाली डिज़ाइन लगाई है। यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद हम इसकी लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड, हमारी डिज़ाइन की लंबाई कितनी है? तो ये देखिए, डिज़ाइन की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच है। अब हमें डिज़ाइन की लंबाई के बराबर आस्तीन का कपड़ा लेना है और आस्तीन के कपड़े को हमें बीच में से दो भागों में कट कर लेना है। आस्तीन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट करने के बाद अब हम किनारे की साइड से आस्तीन के कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे लगाएंगे। अब हमें इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। ये देखिए, ऐसे हम एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। एक साइड में आस्तीन के कपड़े को लगाने के बाद अब हमें दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को फोल्ड करके ऐसे लगाकर इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। दोनों साइड में हमने आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर दिया है। अब हम यहाँ किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे।
एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है, जिसकी चौड़ाई हमने फ्रेंड साढ़े पाँच इंच ली है। इसकी लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। किनारे की साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड, हमें साढ़े तीन इंच चौड़ा दूसरे कलर का एक लंबा सा कपड़ा लेना है। इस कपड़े को भी हमने किनारे की साइड से ऐसे फोल्ड किया हुआ है। अब दोनों कपड़े को हम ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हमें कपड़े में ऐसे छोटे छोटे चुनट बना देने हैं। एकदम छोटे छोटे वाले चुनट बनाने हैं फ्रेंड। ऐसी डिज़ाइन फ्रेंड अगर आप रोज़ाना देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजा लें। ये देखिए हमने चुनट को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हमें चुनट वाले डिज़ाइन को आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो यहाँ पे हम चुनट वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। ऐसे हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है चुनट को लगाते हुए। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। तो चूनट को सीधा करते हुए यहाँ से हम हल्का सा एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड इस डिज़ाइन में बटम को लगाना है। तो फ्रेंड हमें बटम लगाने के लिए सबसे पहले बटम को बना लेना है। हमने शर्ट का बटम लिया है और इसे कपड़े में हमें ऐसे फोल्ड करके पीछे की साइड से धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर देना है। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। ऐसी हमें ढेर सारी बटम बना लेनी है और सारे बटम को हमें यहाँ पे सुई धागा की मदद से ऐसे लगा देना है। तो ये देखिए फ्रेंड, बटम लगने के बाद हमारा डिज़ाइन कितना सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड, हमारी डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चली है। Thanks for watching my video.